मैं ज़्यादातर भाग के लिए मैं उस मीटिंग को उस रूम में मैं था। मैंने मैंने सारे ऑलमोस्ट सारे स्पीकर्स को मैंने अ, सुना। आ, काफ़ी चौंका देने वाली आ, बातें जानने को मिली। आ, कुछ बातें तो ऑफ कोर्स बहुत ही बहुत ही आउटराइट था, मतलब हमें मालूम है कि क्या है क्या नहीं है लव जिहाद में, क्या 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 किया जाता है, क्या करते हैं, उनका मॉडस ऑपरेंडी किस प्रकार से होता है। बट उससे भी बढ़कर काफ़ी कुछ आ, जब आ, जो जो जिन लोगों ने इस इस ये जो लव जिहाद है उसके कारण जिन लोगों को पर्सनल लॉसेस उठाने पड़े, मतलब उनके लाइफ में ही उन्होंने इस प्रकार के एक्सपीरियंसेस खुद उन्होंने किया है, वो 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 सुनकर बहुत बहुत ही दिल दुखा। ख़ास तौर से अ, अ, जिन्होंने खुद अपने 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 क्लोज रिलेटिव्स या फिर उनके खुद क्लोज रिलेशंस में जो अ, जो लोग इन, अ, इस वजह से अफेक्ट हुए हैं, उस बात को जानकर बहुत ही दुख हुआ। और किस प्रकार से मतलब अ, बिल्कुल ही एकदम बेबस होके अ, वो कुछ करना चाहते थे तब भी वो कुछ कर नहीं पाए। मतलब एक स्टेटमेंट मैं मैं जो अ, जो अ, उस रूम में या फिर उस टाइम में बयां किया था उस उसको रिपीट करना चाहूँगा जस्ट कि उसका कितना इफेक्ट हुआ है। मतलब ये लव जिहाद जो है वो एक साइनाइड पॉइजन के तरह है, एक साइनाइड के तरह है जो जिसका ना कोई कोई इलाज नहीं है। अ, उन्होंने इस प्रकार से कहा कि अम, आप कोई कोई अ, जो पॉइजन है आप उसे खाते हो तो उसको उसको ना अ, आप अ, या तो पेट सफ, अ, पेट सफाई के द्वारा या फिर अ, उसके लिए दवाई देकर मतलब अ, एक इंसान की एक उम्मीद भी हो सकती है कि वो बच सकता है। लेकिन लव जिहाद उस साइनाइड पॉइजन के तरह है जिसको ना एक बार इंसान अगर खा ले तो वो जीवित नहीं रहता, अ, या फिर उसके बचने का कोई कोई चांस नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी अगर कोई बच के निकलता है उसमें से तो वो वाकई में ही एक ऊपर वाले का एक बहुत बड़ा एक एक कृपा, उसका एक अनुग्रह बोल सकते हैं हम, अगर कोई इंसान बचा है तो। आ, सो आ, यही यही एक अंडरलाइनिंग स्टेटमेंट मैं बोल सकता हूँ कि आ, कि कि कैसे हम आ, आ, इसके खिलाफ हम कैसे लड़ सकते हैं लव जिहाद के। मतलब एक एक ही उपाय है कि हम अपनी कम्युनिटी में हम, हम हमारे हमारे आस पड़ोस में, हमारे जान पहचान में जितने भी लोग हैं उन्हें उनमें ज़्यादा से ज़्यादा हम इस बात के बारे में अवेयरनेस लाए, लोगों को बताए। आ, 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 सिर्फ हमारे चर्चेस में ही नहीं, आपने अ, हमारे जो जितने भी फ्रेंड्स है या फिर हमारे हमारे कॉमन जो नॉन क्रिश्चियन फ्रेंड्स है, हिंदूज है, सिख्स है, अ, अ, जो मुस्लिम अ, अमुसलमान हैं, उन लोगों को सब इस इस बारे में उन, उनको ज्ञात कराना चाहिए, उन्हें बताना चाहिए कि क्या हो रहा है इस दुनिया में और और ये जो एक धर्म के नाम पे ये लोग क्या-क्या किस किस हद तक ये लोग अ, नीचे अ, मतलब ये लोग अ, जा सकते हैं, उस उसके बारे में हमें उन्हें बताना चाहिए। और काफ़ी कुछ विवरण हम हमें जानने को मिला कि क्या किस प्रकार से हम अ, कोई हमारा प्रियजन अगर इसमें फंसा है उसको कैसे हम भाप सकते हैं, उसका भी एक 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 एक, एक तरह से हमें काफ़ी इंडिकेटर्स भी अ, हमें बताया गया कि अ, कि ये सब है, अगर अगर आपके बच्चे या फिर आपके आपके जान पहचान में अगर कोई इस प्रकार से वो लोग उनका हरकत उनका हरकत इस प्रकार से है तो आप जान लो कि आ, वो इसमें है और आपको उन, उन्हें मॉनिटर करना है और उन्हें उन्हें फिर आ, उसमें से छुड़ाने की सारा प्रयत्न आपको करना है। तो ये सब ये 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 भी एक चीज़ जानने को मिली। इसके अलावा आ, काफ़ी जो और इसके इसके खिलाफ और जो संगठन है, हम हम एक मसीही तौर पे अ, क्या कौन से कौन से संगठन क्या क्या काम कर रहा है, उसे किस किस प्रकार से हम सपोर्ट कर सकते हैं, अ, उसके बारे में भी हमें अ, जानने को मिला है। तो अ, बहुत ही मैं तो बोलता हूँ कि अ, अब तक में हमने अ, लव jihad के बारे में काफ़ी कुछ अ, कहा है, लेकिन कल जो अ, जिन्होंने इसके जो अ, इसके पीछे अ, क्या होता है उसको फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस जिन्होंने किया है उनके मुँह से अ, उनके लफ्ज़ ज़ुबानी से ही हमने अ, हमें उनका एक्सपीरियंस हमें जानने को मिला और फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस हमें हमें सुनने को मिला। तो अ, अ, तो वो एक बहुत ही बहुत बड़ा एक आई ओपनर था, अ, मैं तो मानता हूँ। एंड अ, ये अच्छा किया कि हमने ये YouTube में भी इसको साइमल्टेनियसली उसे लाइव डाला था और काफ़ी लोगों ने उसे देखा है। तो मैं तो ये अ, आग्रह में हूँ कि हमें और भी उस उस अ, वीडियो को और भी लोगों तक शेयर करना चाहिए और लो, और भी लोगों को अ, अगर अगर बनता है तो जितने भी फ्रेंड्स हैं उन्हें उन्हें उन उनसे अ, वो जो वीडियो है उसका लिंक शेयर करना चाहिए, उन्हें बोलना चाहिए कि अगर वो अगर फॉलो कर सकते हैं तो या उस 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 वीडियो को अगर वो सुन सकते हैं तो बहुत ही अ, अच्छा होगा। तो अ, आने वाले दिनों में भी हम और भी लोगों में इस इस बारे में क्या है, अ, अगर हम और बात करें और लोगों तक इस बात को पहुंचाए। अ, मैं समझता हूँ अ, परमेश्वर ने हमें हमें जो बुद्धि ज्ञान दिया है, अ, अ, परमेश्वर का जो प्रोटेक्शन है, हम एक तरह से एक तरीके से बोल सकते हैं, वो तो है ही, बट उसके साथ साथ हमें परमेश्वर ने बुद्धि ज्ञान विवेक दिया है तो उसका हमें भरपूरी से इस्तेमाल भी करना है। सो जो हमें जो इन्फॉर्मेशन मिला है उसे हम और भी अ, लोगों तक पहुंचाना है और लोगों में अवेयरनेस लाना है और अ, जिस प्रकार से लोग इस अ, इसके बारे में जानेंगे तो बहुत अ, तो ये लव जिहाद को कुछ हद तक हम कंट्रोल में लेके आ पाएँगे। एंड और भी और भी हमें इसके बारे में ब्रेनस्टॉर्मिंग करना पड़ेगा कि इसको इसको हम किस प्रकार से अ, हम इसका विरोध कर सकते हैं, इसको कैसे हम इसको रेजिस्ट कर सकते हैं, इस बारे में भी हमें और भी सोचना अ, इन दिनों में अ, चाहिए।
Thank you.
बट इस प्रकार से जो इंफॉर्मेशन या फिर जो रूम जो बनाया अ, मैं मैं I am really thankful for that.
जी।
Thank you.
Thank you, thank you Binny भाई।
Thank you.
के ब्रदर हैं? के भाई आप हैं? ओके। के भाई आपका माइक अनम्यूटेड है बट दिखाई नहीं दे रहा। जियो भाई आप हैं? जियो। ओके। जस ब्रदर आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
हाँ जी अ, हेलो सभी भाइयों को।
जी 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 बोलिए।
अ, मैं अ, पहले कुछ अपने बारे में बताना चाहूँगा। मैं क्योंकि ये नहीं मतलब मेरे को ये लगता है कि अगर मैं सिर्फ एक तरफा बात करूँगा तो मतलब लोग सोचेंगे कि मैं कुछ वो कर रहा हूँ पक्षपात। तो मैं सिख फैमिली से बिलोंग करता हूँ। तो मैंने देखा है कि आज के जो सिख हैं वो अपने गुरुओं के, हमारे जो जैसे दस गुरु हैं और टोटल पैंतीस गुरुओं की संतों की बाणी है गुरु ग्रंथ साहब में। हिंदू मुसलमान भी सारे ही हैं मतलब उसमें। सिखों के तो सिर्फ छह गुरु हैं जिनकी बाणी है। तो हमारे लिए सभी गुरु हैं। तो आज के जो सिख हैं ना वो भी अपने गुरुओं के कहने पे नहीं है, जो अपने आप को सिख कहलवाते हैं पर वो असल में अपने गुरुओं के कहने पे नहीं है। वो भी एक दूसरे से जाति को लेके या ऊंच नीच को लेके घृणा करते हैं। तो ठीक है जी, अब ये तो हो गई हमारे बारे में बात हो गई। अब मैं आता हूँ इस पे लव जिहाद पे। तो लव जिहाद जो है ये बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम बनती जा रही है। जैसे हमारे अ, दिल्ली गुरुद्वारा सिख गुरुद्वारा जो प्रबंधक कमेटी है उनके जो बंगला साहब में जो उनका नाम है मनजिंदर सिंह सिरसा, जब हिंदुओं की बात चली थी तो उन्होंने बोला था कि हिंदू कोई धर्म ही नहीं है, उस धर्म में कमियाँ हैं, इसलिए तुम्हारी लड़कियाँ छोड़ छोड़ के भाग रही हैं। तुम्हारा तुम अपना तुम्हारा ऐसा धर्म ही क्यों है? शायद आपने आप में से कुछ ब- भाइयों ने वीडियोस देखी होंगी, उसने ये सभी बोला था मीडिया के सामने। फिर जब सिखों के ऊपर बात आई, जब सिखों की लड़कियों को जम्मू में पचास पचास साल के बुड्ढों के साथ शादी करवा दी गई उनकी, तो फिर वो जाके जम्मू में जाके चिल्ला रहा था कि सरकार कुछ क्यों नहीं करती है, हमारी बच्चियों को ऐसे ऐसे मतलब गन पॉइंट पे रख के उनके साथ ऐसे जबरदस्ती निकाह पढ़वाए जा रहे हैं, सरकार कुछ क्यों नहीं करती है? तो ऐसे मतलब नहीं, कोई भी ऐसे नहीं चलता है। अ, जितना मतलब दोगलापंती उसमें थी ना उस बंदे में, ऐसे मैंने कोई भी नहीं देखा है। तो इसलिए हमें अपने घर से ही शुरुआत करनी पड़ेगी। सबसे पहले अपने घर, अपने रिश्तेदार, अपने दोस्त और उसके बाद अपना गांव, तो अपना शहर, तो ऐसे ही सबको साथ में लेके चलना पड़ेगा। हाँ, हमारे जैसे गुरबाणी की बात करूं, गुरुओं ने हमारे बोला है कि जो पंडित है वो सच्चा पंडित बने, तो हमारे को वो अ, परवान होगा, मतलब हमारे को मंजूर होगा वो, हमारे साथ मिलके चले। जो मुसलमान है वो सच्चा मुसलमान बने, मतलब सच्चा मुसलमान ये नहीं है कि वो अपने अंदर कट्टर विचारों को लेके चले, ये नहीं है। वो सबसे पहले एक अच्छा इंसान बने।
जस भाई एक जस भाई एक आपके एक टिप्पणी पे मैं कहना चाहूंगा कि इस्लाम एक ऐसा धर्म है जिसमें अगर एक इंसान सच्चा मुसलमान बन जाए तो वो पूरा आतंकवादी बन जाएगा।
जी। जी।
अगर वो कुरान और हदीस के हिसाब से चले तो सबसे सही इस्लाम या मुसलमान जो है वो एक आइसिस जो कर रही है उसके हिसाब से चलने वाला है। मैं अ, मतलब मैं आपकी बात को काटना नहीं चाह रहा था, बट मैं अभी एक डेढ़ साल से शायद यू नो रेगुलर डिबेट्स कर रहा हूँ और ख़ास तौर पर आई थिंक पाँच या छः साल से मैं इस्लाम को जितना सीखा है उसके अ, मद्देनज़र और जो हम हर दिन अपने ट्रूथ फाइटर्स के क्लब में जो हम रूम्स चलाते हैं जिसमें 500, 600, 700, कल कर जो क्लब था उसमें 600 लोग तक आए थे। इन सारे एक्सपीरियंसेस के बेसिस पे मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि अगर किसी और धर्म में अगर एक इंसान उस धर्म के शायद पास जाने की कोशिश करे तो उसको दूसरे इंसान से मोहब्बत या रिश्ते यू नो पड़ोसी से अ, थोड़ी अच्छी भावना की एक विचार आएगा, मगर इस्लाम के विषय में ऐसा नहीं है। जैसे अभी अ, रॉय पास्टर जी ने भी पढ़ा, इसीलिए मैं उसको जरा थोड़ा करेक्ट करना चाह रहा हूँ।
चलो मैं
आप कंटिन्यू करिए और फिर हम पॉइंट को अपना लैंड करें, फिर हम विषय में वापस आएंगे।
चलो मैं अपनी बात पहले पूरी कर लेता हूँ। हाँ जी, मैं कह रहा था कि उन्होंने एक सच्चे इंसान के गुण बताए हैं गुरुओं ने कि सच्चा इंसान किसी के साथ धोखा ना करे, झूठ ना बोले, अपने अंदर के विकारों को खत्म करे। अगर उसके बाद में वो अपने आप को मुसलमान बुलवाना चाहता है दुनिया से तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। और ऐसे ही गुण पंडित में, ऐसे ही गुण जो अपने आप को क्षत्रिय कहलवाते हैं, अगर वो सच धर्म के लिए जुल्म के खिलाफ हथियार उठाता है तो ऐसा क्षत्रिय भी हमारा भाई है। तो ऐसे ऐसे उनके उनके अंदर अच्छे गुणों की बात करी है। वो अपने आप को क्षत्रिय कहलवाए, वो अपने आप को पंडित कहलवाए, वो अपने आप को मुसलमान कहलवाए, मतलब सबसे पहले उसके अंदर अच्छे गुण होने चाहिए। वो चाहे कुछ भी कहलवाए अपने आप को, उससे हमारे को कोई फर्क नहीं पड़ता। गुरुओं ने असल में ये बात बोली है। मतलब ये नहीं है कि अपनी बुद्धि को वहीं पे पीछे अपने पास्ट में ब्लॉक करके रख दो, उससे आगे बढ़ो ही मत और अच्छे अपने अंदर की कुरीतियों को मत देखो।
और मुझे लगता है कि सबसे बड़ी बात जो सबसे अच्छी खुशी होती है, वो यही होती है कि अपने अंदर से कुरीतियों को खत्म कर देना। उससे मतलब बड़ी कोई खुशी नहीं हो सकती है, मनुष्य की लाइफ में।
जस भाई आपसे एक सवाल करूँ कि क्या एक इंसान अपने अंदर से पूरी तरीके से अ, पाप की अवस्था को जिसको आप कुरीति कह रहे हो, उस अवस्था को खत्म कर सकता है?
जी। जी, बिल्कुल कर सक अ, मतलब कर सकता है।
मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि भाई आप पाप के विषय में आप क्या समझते हैं कि क्या है पाप?
जी, जैसा जैसा हम दूसरों से अपने लिए उम्मीद रखते हैं
हम्म हम्म।
कि हमारे साथ कोई अच्छा बिहेव करे, तो वैसा ही बिहेव अगर हम दूसरों के साथ नहीं करते हैं, तो वो पाप हो जाता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल, तो ये ये वचन जस भाई आप जानते हैं ये वचन, ये जो गोल्डन रूल जो आपने कहा है, जो दुनिया फॉलो करती है, ये किसने बोले थे ये वचन?
जैसे हम चाहते हैं कि हमारे को कोई दुःख ना पहुँचाए। ये मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, शायद अ, पता नहीं। मतलब वैसे तो बहुत सारे स- मतलब उन्होंने बोले हैं संतों ने।
ओके, मैं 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 बताता हूँ, मैं जस भाई मैं बताता हूँ, क्योंकि कई बार हमने कई सारी चीजें ब- हमने अपने बैकग्राउंड में सीखी हुई है, बट इन वचनों को हमें किसने सिखाई, ये गोल्डन रूल्स कहाँ से आए, इसको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम सब बातों को सीख रहे हैं।
जो आज के ज़माने में।
आप इस बात से एग्री करते हैं ना? नई नई बातों को हम हर दिन सीख रहे हैं,
जी। जी, जी, बिल्कुल।
है ना? राइट। तो हम अ, बिजू भाई अगर आप हैं तो मत्ती रचित सुसमाचार सात का बारह जरा पढ़िए। मत्ती रचित सुसमाचार उसका सात का बारह।
या आ, मुझे बाइबल लेने दीजिए एक मिनट।
ये गोल्डन रूल के हिसाब से दुनिया चलती है और ये गोल्डन रूल कहाँ से निकल के आया है इसको हम देखेंगे। मत्ती रचित सुसमाचार उसका स- नहीं नहीं जस भाई कोई बात नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो आपने जो एक अच्छी बात कही है ना कि भाई हम जैसा दूसरे हमारे, हम चाहते हैं कि दूसरे हमारे लिए करें वैसा हम उनके साथ करें।
बाइबल के बारे में मैं कुछ ज़्यादा नहीं जानता हूँ। जी।
ये वचन मेरे को एकदम से याद आया, इसीलिए मैं मैं चाहता हूँ कि उस वचन को हम पढ़ें।
जी, जी। ओके।
या आ, मत्ती रचित सुसमाचार
सात का बारह, सेवन वर्स ट्वेल्व।
ओके सेवन वर्स ट्वेल्व। या मत्ती रचित सुसमाचार सेवन वर्स ट्वेल्व। इस कारण जो कुछ तुम चाहते हो कि मनुष्य तुम्हारे साथ करे, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो, क्योंकि व्यवस्था और भविष्यवक्ताओं की शिक्षा यही है।
तो देखिए कितने सुंदर तरीके से प्रभु यीशु मसीह ने ये सिखाया है इंसान को, सारी मानव जाति को, कि जैसा तुम चाहते हो कि मनुष्य तुम्हारे लिए करें वैसा ही तुम उनके साथ करो।
जी।
आप जस भाई सोचिए कि अगर ऐसे अगर हमारा देश चले तो हमारे देश में आपस में कभी लड़ाई होगी?
नहीं हो सकती।
आपस में एक दूसरे के साथ भाईचारा रहेगा, प्रेम का एक अनुभव रहेगा, राइट? आप एग्री करते हैं इस बात से?
जी, जी, बिल्कुल।
जी, तो इसीलिए इसीलिए हम लोग जो हैं
बिल्कुल, बिल्कुल। गुरबाणी में भी इस तरीके से मतलब बहुत जगह में बोला गया है, बट वो मुझे अभी याद नहीं आ रहा, क्योंकि मैं भी अभी स्टूडेंट ही हूँ गुरबाणी का।
हम्म हम्म हम्म।
तो अच्छा, मैं एक और बात आपको बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे एक मेरा फ्रेंड था, उसका नाम था अब्दुल रहमान। मैं रहता हूँ बेंगलोर सिटी में। तो उसने मुझे कुछ बेसिक बताए हैं इस्लाम के बारे में।
जस भाई अपना डिटेल डिटेल्स मत बताइए, मतलब क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है इसीलिए।
नहीं नहीं, कोई बात कोई बात, बैंगलोर सिटी बहुत बड़ा है भाई, चलो चलो छोड़ो। अच्छा, अ, अ, मैं कह रहा हूँ कि उन्होंने जो मेरे से जो बोला मैं वही बता रहा हूँ, एज it as same बता रहा हूँ कि उन्होंने पहले मुझसे बोला कि अ, जो अ, खुदा है, मतलब जो अल्लाह है, उन्होंने अ, तीन तरह की मखलूकात बनाई हैं। सबसे पहले जन्नत में रहने वाले फरिश्ते बनाए हैं, फिर सेकंड उन्होंने इस जमीन पे, जमीन नहीं था पहले, ये सिर्फ पानी था, और यहाँ उस पानी के अंदर रहने वाले जिन्नात बनाए, और फिर थर्ड उन्होंने बनाया आदम अलैहिस्सलाम को। मैं थोड़ा शॉर्ट में बता रहा हूँ आपको, क्योंकि बाकी भाइयों को भी अपनी बात करनी है। तो आदम अलैहिस्सलाम को जब बनाया तो सभी फरिश्तों को बोला कि उनके सामने झुको। तो जो इब्लिस था, जो फरिश्तों का सरदार था, अ, नहीं उसका नाम तो कुछ और था, उसका नाम कह रहे इब्लिस बाद में पड़ा।
नहीं नहीं, सही बोल रहे हो, सही बोल रहे हो, सही बोल रहे हो, इब्लीस इब्लीस ही है।
हाँ हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। तो फिर कह रहे वो उसको बनाया था आग से।
वो जिन, इब्लीस एक जिन था।
हाँ, आग से बनाया था। तो तो उसने, नहीं नहीं, वो फरिश्तों का सरदार बोला था उसने, चलो पता नहीं।
हाँ, फरिश्तों का सरदार कहते हैं, बट वो उस इब्लीस को जिन भी बोला जाता है। सही बोल रहे हैं वैसे आप।
जी। तो फिर उन्होंने क्या बोला कि वो, हाँ, उसने इब्लिस ने क्या बोला कि मैं तो इसके सामने नहीं झुकूंगा, ये तो मेरे से बाद में बना है। तो कह रहे अच्छा, तो फिर खुदा ने उसको जन्नत से बाहर कर दिया। तो जन्नत से बाहर बैठ के रोता रहता था वो। तो फिर जब खुदा ने देखा कि आदम अलैहिस्सलाम अकेले हैं, तो उनकी मतलब वो अ, पसली से एक हड्डी निकाल के उससे वो हवा अलैहिस्सलाम को बनाया। हवा अलैहिस्सलाम को जब बनाया तो फिर अ, उसने इब्लिस ने हवा अलैहिस्सलाम को भड़काया कि तुम्हारे को खुदा जो है वो उस जमीन पे फेंकने वाला है। तो जमीन पे फेंकने,
ऐसे जस भाई आपने इसमें इसमें उनसे जरा वापस सवाल किया कि इसमें गलती किसकी है?
नहीं, मैं आपको बाद में बता रहा हूँ ना।
नहीं, पहले आपने, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि आपने उनसे सवाल पूछा कि भाई।
हाँ, मैंने बहुत सारे बहुत सारे क्वेश्चन किए हैं, बहुत सारे क्वेश्चन किए हैं। तो पहले उनकी बात पूरी हो जाए हो जाने दी।
ठीक है ठीक है, कंटिन्यू।
हाँ। तो फिर उसके बाद में मैंने उनसे, हाँ, नहीं क्या वो उन्होंने बोला कि अ, जो जो अल्लाह है, सॉरी, जो अ, इब्लिस ने हवा अलैहिस्सलाम को भड़काया कि अल्लाह तुम्हारे को जमीन पे फेंक देगा, मैं इसलिए तुम्हारे लिए रो रहा हूँ, मैं रोज तुम्हें देखता हूँ और मैं तुम्हारे लिए रो रहा हूँ कि कि फिर तो फिर उसने पूछा कि हव्वा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि अ, कि कि अल्लाह को मैं ऐसा ना करने के लिए क्या करूं कि अल्लाह मेरे से खुश हो जाए। तो उसने बोला कि वो जो सामने पेड़ दिख रहा है उस पे जाके जो फ्रूट लग रहा है ना, वो फ्रूट खुद भी खा लो और आदम को भी खिला दो। तो वो फ्रूट खाने के लिए अल्लाह ने शायद मना कर रखा था, मतलब आदम को पहले से। तो उसने क्या किया, वो आदम को भी खिला दिया और खुद भी खा लिया फ्रूट। तो फिर उसके बाद में दोनों का लिबास उतर गया, वो उन्होंने बोला लिबास उतर गया। तो फिर उसके बाद में उन्होंने अ, क्या किया, अल्लाह आ गए तो उन्होंने पूछा कि भाई तुमने क्या किया, तुम क्यों छुप रहे हो मेरे से?
जस भाई ये जस भाई ये कहानी या, नहीं मैं वैसे अ, मैं आपको रोक नहीं रहा, पर ये कहानी जो है आपको पता ही होगा कि ये ये इस्लाम में अल्लाह ने कहाँ से कॉपी करी है।
हाँ, शायद पहले का ही चलता आ रहा था ये सभी, है ना?
नहीं नहीं जस भाई, आपने पवित्र शास्त्र जो है बाइबल में अ, कैसे इंसान को बनाया है परमेश्वर ने, उसके बारे में बहुत साफ दिया गया है। बट जो ये जो कहानी को जो ट्विस्ट कर दिया इन्होंने, उस वो सब चीजें जो है वो बाइबल में नहीं है।
जी। जी।
तो अ, बाइबल के पूरे लिखने के पूरे ओल्ड टेस्टमेंट और हाँ जी हाँ जी आप
अच्छा अच्छा। चलो आप फिर बाद में बता दीजिए। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, आप फिर बाद में बता दीजिए, बस मेरी बात पूरे होने वाली है।
हाँ जी, आप इनके इनकी मेन सवाल पे आ जाइए।
नहीं नहीं, आप थोड़ा सुन तो लेना, थोड़ा सा सब्र रखें, बस थोड़ा सा आगे चल के और भी आप आपको।
और जस भाई और भी लोग और भी लोग आएंगे ना, फिर हमें वापस टॉपिक पे भी आना है।
हाँ जी, बस थोड़ा सा ही है, थोड़ा सा बस एक मिनट लूंगा।
हाँ जी, बोलिए बोलिए।
हाँ जी। तो इन्होंने फिर जब अल्लाह ने उनको जमीन पे फेंक दिया तो कह रहे थे कि चालीस साल तक हव्वा अलैहिस्सलाम ने एक सुबह एक लड़का, शाम को एक लड़की उनको बर्थ दिया, मतलब जन्म दिया। तो मतलब वो कह रहे ऐसे चीख मारती थी कि जन्नत तक आवाज जाती थी। और उसके बाद में फिर अ, ये जो फरिश्ते आते थे बार बार उनको स- समझाते थे कि तुमने खुदा तुमने जन्नत में ऐसी क्या चीज देखी थी कि जो तुम्हें अल्लाह वापस जन्नत में बुला ले, तू ऐसा कोई कलमा पढ़। आदम अलैहिस्सलाम को बार बार फरिश्ते आके रिक्वेस्ट करते थे, तू याद कर, तू याद कर आदम। तो वो याद कह रहे चालीस साल के बाद उनको याद आया। मतलब वो वो कह रहे एक तरफ बच्चे पैदा कर रही थी और दूसरी तरफ आदम बैठे थे, दोनों आपस में मिले ही नहीं कभी भी। और फिर उसके बाद में जब याद आया तो एक जगह उन्होंने आदम अलैहिस्सलाम ने लिखा हुआ देखा था मोहम्मद। मतलब उस टाइम पे अल्लाह की सोच में मोहम्मद था, उन्होंने ये बताया मुझे। तो फिर आदम अलैहिस्सलाम को जब याद आया तो अल्लाह ने सडनली उनको, जैसे उन्होंने बोला ना मोहम्मद, तो सडनली ऊपर बुला लिया, अ, अपने पास बुला लिया वापस। तो लास्ट में जो पैदा हुआ था एक एक था, अ, क्या नाम था, दो लड़के रह गए थे, एक लड़की रह गई थी, मतलब उनकी जोड़ी नहीं बन पाई। तो फिर हाबिल और काबिल, उनके साथ लड़की का नाम पता नहीं क्या था।
तो दोनों ने दोनों ने आपस में झगड़ा करना स्टार्ट कर दिया। तो मैं उनसे ये पूछ रहा हूँ कि अभी जो आपने बोला कि अल्लाह ने मतलब अल्लाह सब जानता है या कैसे भी आप कहते हो, तो अल्लाह को ये नहीं पता चला था कि ये लोग गलती करेंगे, ये लोग मेरे मेरी मेरे मेरे हुक्म की नाफ़रमानी करेंगे और वो फ्रूट खाएँगे। तो अल्लाह ने ये सभी मतलब झंझट किया ही क्यों? तो मैं तो ये पूछ रहा हूँ उनसे, क्योंकि हमारे में तो कहीं भी ऐसा कुछ नहीं है। और कहीं से भी अगर अगर ऐसी कोई स्टोरी है, अगर ऐसी स्टोरी है कि अल्लाह बिना मतलब के ऐसे बनाते जा रहा है या कुछ भी, फिर आगे चल के वो गलतियाँ करते फिर उनको पनिशमेंट देना है। मतलब ये सभी मतलब क्यों है? मेरे तो मन में ये सवाल आ रहा था। जी, अभी हाँ जी, बोल सकते हैं आप।
हाँ जी जस भाई, तो या मैं यही आपके सामने रखना चाह रहा हूँ कि ये जो स, ये जो पूरा स- जो कहानी जो रची गई है इस्लाम की या कुरान की, ये जो आदम सलाम के और हव्वा के बारे में जो कहानी है, ये पूरा प्लेगराइज्ड है। ये पूरी चीजें जो है इसको कहीं इधर उधर इधर उधर से बाइबल से उठाया गया है। बट बाइबल में कहीं पे भी अ, परमेश्वर यहोवा ने कभी भी अ, आदम से या फिर अ, सा- सेटन से कभी ये नहीं कहा कि तू आदम के सामने सिर झुका, क्योंकि केवल जब आराधना जब आप करते हैं तो परमेश्वर की आराधना करते हैं, जो खुदा है जिसने सबको बनाया है उसकी आराधना करते हैं। तो ये अल्लाह का जो जो पूरा जो ये रचने का जो तरीका है इसमें ही फ्लॉस है। दूसरा, इस्लाम को जब हम समझते हैं तो इस्लाम में ये है कि किसी के पास फ्री विल नहीं है। समझ रहे हैं? आपको पता समझ में आ रहा होगा कि फ्री विल क्या होता है। फ्री विल मतलब कि सही और गलत को सेलेक्ट करके सही को चूज करने का जो फ्री विल है वो नहीं है, क्योंकि कुरान ये कहता है कि भैया इस अ, एक इंसान क्या करने वाला है उसका शुरुआत से लेके अंत तक जो भी होने वाला है वो सब कुछ अल्लाह ने पहले ही लिख छोड़ा है।
जी, जी।
ठीक है, मोहम्मद साहब के बारे में और बाकी सारी जो चीजें हैं ये सब कुछ कुरान में डाल दी है और ये अल्लाह के साथ लौहुल महफूज में छिपी हुई बातें हैं।
जी, जी, जी।
तो इस्लाम में किसी के पास फ्री विल नहीं है। मगर जब आप बाइबल की ओर आए, परमेश्वर के पवित्र शास्त्र की ओर आए, तो वहाँ पे आपको जो है अ, परमेश्वर ने कैसे उत्पत्ति की किताब में आदम को बनाया, आदम को बनाने के बाद जो है कैसे हव्वा को बनाया और उनको ईदन की वाटिका में छोड़ा और उसके बाद उनसे ये कहा कि भाई तुम सारे फलों को खा सकते हो। और जो ये जो आपका जो सवाल है ना, ये बाइबल के साथ भी वाजिब है कि भैया क्या परमेश्वर आपके बाइबल के परमेश्वर को ये नहीं पता था कि भैया आपने इतने सारे फल पौधे बना दिए और उसके बीच में एक पेड़ ऐसा छोड़ दिया which is called as the tree of good and evil, the tree of you know knowledge of good and evil, ठीक है, ये ये पेड़ क्यों छोड़ दिया बीच में? Because the story is again not a story but this is this is historically again in the Bible also. और ये बहुत वाजिब सवाल है। बट यहाँ पे परमेश्वर जो है वो आदम से ये चीज कह रहे हैं कि तेरे पास ये ऑप्शन है, this is up to you to select which you want to select. पर मैं तुझसे ये कह रहा हूँ कि तू इस फल को मत खाइयो, क्योंकि जिस दिन तू उस फल को खाएगा उस दिन तेरी मौ- मृत्यु स- निश्चित है, राइट। अब मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कि पाप क्या है। आपने ये बोला कि पाप का मतलब है कि भाई जो लोग जैसा हमारे साथ करना चाहते हैं वैसे ही हम उनके साथ नहीं करते, तो वो पाप। बट बाइबल के हिसाब से वो पाप नहीं है। हमने कुछ दिन पहले पाप का एक एक सेशन लिया था। बाइबल के हिसाब से परमेश्वर की आज्ञा का उल्लंघन करना पाप है। Disobeying what God has already said, that is called as sin. और जब आदम ने आदम और हव्वा ने इस फल को खाया तो वो पाप में गिर गए। और हाँ, तब तक वो जो है उनको सही और गलत या उनके शरीर में कपड़े हैं या नहीं है उसके बारे में उनको नहीं पता था। बट जैसे ही वो पाप में गिरे तो उनको ये रियलाइज हुआ कि वो जो है अपने शरीर में वो नंगे हैं या फिर वो नग्न है। अब सवाल ये आता है कि भाई खुदा को ये नहीं पता था कि भाई ये जो पेड़ जो है इस पेड़ को ये बाद में खाएँगे और उसके बाद ये पाप में गिरेंगे एंड ऑल ऑफ दैट। पर मैं इस चीज को एक दूसरे एंगल से देखता हूँ। सोचिए कि परमेश्वर खुदा जो है एक ऐसी अवस्था में एक ऐसे संसार को बनाता जहाँ पे आप सिर्फ सही कर सकते हैं, गलत नहीं कर सकते। आप इमेजिन कर रहे हैं कि एक ऐसे संसार में सिर्फ आप सही कर सकते हैं, वो संसार कैसा रहता? मतलब कि आप फोर्स कर रहे हैं किसी को कि सिर्फ आप सही करें। वो संसार एक रोबोट जैसे एक रोबोट को प्रोग्राम किया जाता है कि भैया तुझे सिर्फ कमांड के हिसाब से चलना है, राइट? ऐसा एक संसार बन जाता, उसमें फ्री विल नहीं है, ऑप्शन नहीं है चॉइस का कि भाई मैं चूज करूँ कि मैं क्या करना चाहता हूँ। दूसरा एक संसार जहाँ पे सही और गलत कुछ नहीं है, न्यूट्रल है। अगेन ऐसे एक संसार में भी आपके पास ऑप्शन नहीं है क्योंकि आप लिमिटेड हो, आप कुछ कर ही नहीं सकते। आप एक रोबोट के समान जो है आप उस संसार में हो, आपको अच्छे और बुरे के बारे में पता ही नहीं, इसीलिए प्यार और घृणा के बारे में आपको नहीं पता। प्यार और घृणा एक इंसान में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक वासना है, ये जो इंसान के शरीर में या मन में दी गई एक प्रवृत्ति है, प्यार और घृणा करना, राइट? तो न्यूट्रल अगर एक संसार परमेश्वर बनाता तो उसमें प्यार और घृणा का ऑप्शन ही नहीं आता। अब तीसरा जो है संसार, वो है हमारा संसार, जहाँ पे प्यार करना और घृणा करना दोनों का अधिकार है। मतलब कि you have an option to select whether to eat from that fruit और not to eat from that fruit. और परमेश्वर ने एक ऐसा संसार बनाया क्योंकि वो रोबोट्स नहीं बनाना चाह रहा था।
अब परमेश्वर ने वहाँ पे वो फल क्यों रखा या पेड़ क्यों रखा? ये परमेश्वर का डिवाइन कॉल है। बट इंसान ने वो जब फल खाया तो उसने पाप किया। मैंने पहले भी ये बताया कि पाप क्या है? Disobeying the commandment of God. जब इंसान ने पाप किया तो वो पाप में गिर गया और उसके बाद जैसे परमेश्वर ने बोला था कि एक मृत्यु की ओर वो जा रहा है। हर एक बच्चा जब पैदा होता है तो एक एक दिन जैसे वो कवर करता है, वो अपनी मृत्यु से निकट आता जा रहा है। जैसे आप और मैं भी अपनी मृत्यु से निकट आते जा रहे हैं। ऐसे ही एक अनंत काल की एक एक तो हमारी शारीरिक मृत्यु है, दूसरी अनंत काल की एक मृत्यु जो है वो बाइबल कहती है। मैं किसी और वर्ल्ड व्यू से नहीं कह रहा, बाइबल के हिसाब से, पवित्र शास्त्र के हिसाब से एक अनंत काल की मृत्यु के बारे में बाइबल कहती है। तो परमेश्वर का वचन एक और चीज कहता है कि पाप का प्रति, प्रतिफल जो है, the wages of sin is death. पाप का प्रतिफल जो है वो है मृत्यु। तो हर एक इंसान जो है, क्योंकि वो आदम और हव्वा के द्वारा आया, तो उसमें पाप की प्रकृति है। He has the nature of sin. जैसे हम बच्चा जब पैदा होता है तो वो जो है इनोसेंट रहता है, पर जैसे जैसे वो बड़ा होता है हम उसको ये नहीं सिखाते कि बेटा तू जाके कल को अपने पास वाली दुकान से जाके चोरी करके कुछ सामान लेके आ। बट बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है वो ऑटोमेटिकली जाके किसी से, किसी के घर से या किसी की दुकान से जाके चोरी करके सामान लेके आता है। इसे कहते हैं पाप की प्रकृति। आज को वो जाके श- दुकान से चोरी करके सामान लेके आ रहा है और हमें नहीं पता कल को जब ये बड़ा होता है तो वो जाके किसी के घर से चोरी भी कर सकता है या उस गहना या कुछ और चुरा सकता है। अब ये पाप की प्रकृति और पाप हमारे जीवन में हमेशा के लिए है। और प्रभु यीशु मसीह क्यों आए? Why did Jesus came? क्योंकि परमेश्वर जानता था कि हर एक इंसान पाप में गिरा हुआ है। अब इस पाप में से अगर इसको छुड़ाना है तो he has to pay a wages, उसको अपना एक फल जो है या वेजेस जो है वो चुकाना पड़ेगा। और वो पनिशमेंट जो है हम में से कोई एक नहीं ले सकता। कोई दुनिया का कोई और वर्ल्ड व्यू बता दीजिए जहाँ पे आपको ये सारी अवस्थाएँ, ये सारे कंडीशंस जो हैं कि मैं कहाँ से आया, that is origin, meaning that is मेरे जीवन का उद्देश्य क्या है, तीसरा मोरालिटी सही और गलत क्या है, और चौथा कि मैं कहाँ जाने वाला हूँ। इन चार विषयों को कोहेरेंटली, मतलब कि बिना एक दूसरे को वैरुद्ध किए या बिना एक दूसरे को कॉन्ट्रडिक्ट किए, ये चारों विषय को संबोधन करने वाला या इसको एक्नॉलेज करने वाला, सही तरीके से समझाने वाला कोई और वर्ल्ड व्यू बताइए। कोई और वर्ल्ड व्यू हमें देखने को नहीं मिलेगा। बट यीशु मसीह के आने का कारण क्या है? क्योंकि उन्होंने कोई पाप नहीं किया था। पाप के बिना जब यीशु मसीह संसार में आए तो वो हमारे पापों के कारण क्रूस पे मारे गए। अब कई बार हमारे कई भाई लोग जो है वो ये कहते हैं कि भाई तुम जो है वो एक वेस्ट के खुदा को मानते हो। वो ये भूल जाते हैं कि यीशु मसीह तो ईस्ट में पैदा हुए थे। He was born in Jerusalem, that is in the middle of East, it's in East. तो ये ये एक आर्ग्यूमेंट है नहीं, खैर वो अलग बात है। मैं मैं विषय में आपको लेके आना चाह रहा था कि भाई हर एक आप, मैं और जितने भी लोग हैं, हम सबके अंदर पाप की प्रकृति है। हमसे कोई बुरा करता है, हम उसको दो चापड़ लगा देंगे। हमसे कोई अच्छा करता है तो हम उनके साथ सही है। कल को हमारा मन किया कि किसी के किसी को ठगना है तो हम अपने मन के हिसाब से उसको चलेंगे और हम उसको ठग भी सकते हैं। ये पाप की प्रकृति के कारण अनंत काल की एक मृत्यु जो है वो हमारे लिए तय है। अब उस मृत्यु से हमें छुड़ाने के लिए यीशु मसीह जो है वो 2000 साल पहले पाप के बिना, पाप के मनुष्य के लिए वो क्रूस पे मारे गए और वो तीसरे दिन जी उठे। और ये हिस्टोरिकल है, ये इवेंट जो है वो हिस्टोरिकल इवेंट है जिसको आज के समय के हिस्टोरियंस मानते हैं कि यीशु मसीह के नाम के एक व्यक्ति जो है वो इस दुनिया में आया, वो 33 साल इस दुनिया में रहा और वो जो है वो क्रूस पे रोमियो के हाथों मारा गया और उसके बारे में जो है उसके जी उठने के बारे में विषय में लिखा गया। अब इसका मुझे क्या फायदा, इससे मेरे को क्या फर्क पड़ेगा भाई? ठीक है, कहीं पे कोई जगह में कोई व्यक्ति आया है, वो मारा गया, वो क्रूस पे चढ़ा, उससे मुझे क्या फर्क पड़ने वाला है? फर्क इसीलिए पड़ेगा क्योंकि सच्चाई जो है वो हमारे सामने आई। परमेश्वर का वचन ये कहता है कि यीशु मसीह ने कहा कि मैं ही सच्चाई, मार्ग और जीवन हूँ। जैसे आपने अभी एक, एक, एक बहुत सुंदर एक वचन बोला था कि भाई दूसरे जैसा दूसरे मेरे लिए करें वैसा मैं उनके लिए करूँ। बट हाँ, ज- जब मैंने वो वचन को अ, मत्ती रचित सुसमाचार सात के बारह से दिखाया, तब यू नो कई लोगों को शायद समझ में आएगा, अरे यार ये तो यहाँ पे पड़ा है। ऐसे प्रभु यीशु मसीह ने बहुत सारे सुंदर वचनों को दुनिया को दिया है जिसको दुनिया फॉलो कर रही है, बट दुनिया को यही नहीं पता कि ये कहाँ से आया। तो हम क्यों यीशु मसीह के बारे में कहते हैं? क्योंकि हम भी आपकी तरह ही, हम हर एक इंसान जो यहाँ बैठा हुआ है, हम सबने पाप किया है, हम सबने गलतियाँ करी है और हमें एक उद्धारकर्ता की जरूरत है। We need a saviour to be saved. So यीशु मसीह के आने का कारण जो है वो ये था कि हर एक व्यक्ति को जो है वो उद्धार मिल सके। सो आई होप कि यू नो जो जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे थे कि ईदन के वाटिका के बारे में और कैसे अ, परमेश्वर ने जो है इंसान को पाप से मुक्त किया, इसके विषय में अ, हमने डिस्कस किया। अम, हम आगे को चलेंगे। अ, के भाई आप फ्री हैं? के ब्रदर?
हेलो।
जी जी जी, आवाज आ रही है?
हाँ, अच्छा। अ, मैं बस सुन रहा था ऐसे। हाँ, काफ़ी अच्छी तरीके से आपने बताया। हाँ, अ, आप आप कंटिन्यू करें, अगर अ, मेरी ज़रूरत होगी तो हम बताएंगे आगे, बात करेंगे।
जी, थैंक यू, जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। सो अगेन यू नो मेरा मैं विषय पे वापस आता हूँ कि भाई अ, इस्लाम अ, का और बाइबल का जो है उसकी कहानियां शायद आपको सिमिलर लगे, बट इस्लाम में सबसे ज्यादा इस विषय में झूठ बोला गया है, बट जिसको बाइबल जो है वो कोहेरेंटली उसके उत्तर देती है। और हमें ये सवाल पूछना है अपने आप से कि भाई क्या मेरा जो वर्ल्ड व्यू है, जिस विश्वास पे मैं चल रहा हूँ, वो वर्ल्ड व्यू क्या मेरे चार सवालों का जवाब देता है? One origin, second meaning, third is morality and fourth is destiny. क्या इसको इक्वली आंसर देता है कि नहीं? अगर देता है तो वो कोहेरेंटली सही है, नहीं है तो मुझे ये सर्च करना है कि परमेश्वर हमसे क्या चाहता है, जो सृष्टि करने वाला है वो हमसे क्या चाहता है। केजिया बहन जय मसीह की आपको भी, और के भाई भी हैं हमारे बीच में। के भाई जय मसीह की।
जी, मुझे बीच में कॉल आ गया था, तो चलो मैं कह रहा हूँ मैं कुछ अपनी बात रख सकता हूँ।
नहीं नहीं, कोई बात नहीं जस भाई।
हाँ जी जी।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। आई होप कि आपने डिस्कशन के पॉइंट्स को सुना।
जी। हाँ जी, हाँ जी, मैं सुना सुना काफी, बस थोड़ा सा मिस हुआ। तो मैं ये कहना चाह रहा था, आपने बोला कि दुनिया में ऐसा कोई मतलब व्यू नहीं है कि जैसा आपने बोला कि हमारे पास जो एग्जांपल है। तो आप, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, एक्चुअली एक्चुअली मैंने वो मतलब जो अपने ये क्या मुस्लिम भाई हैं, मैंने उनसे भी ये जानने की बहुत कोशिश की है, जो ईश्वर के, जो ईश्वर अल्लाह या आप यहोवा कहें या जो भी कहें, जिसने इस दुनिया को बनाया हम बोलते हैं, हम उसको वाहेगुरु बोलते हैं, तो उसके बारे में बाइबल में क्या बताया गया है कि वो कौन है, कहाँ रहता है, क्या करता है, मतलब आप उसके बारे में क्या बता सकते हैं?
बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल जस भाई आपने किया है कि भाई जिस ईश्वर के बारे में अ, आप कहते हो कि बाइबल के हिसाब से या फिर बाइ- जैसे इस्लाम मानता है कि वो अल्लाह है, या फिर यू नो हमारे अ, जो अ, पंजाबी भाई है या नहीं, हमारे जो सिख भाई हैं, सॉरी, जो सिख भाई हैं वो वाहे गुरु कहते हैं या फिर गुरुओं के गुरु जो है उनको कहते हैं। तो बाइबल उसके बारे में क्या कहती है कि वो कहाँ रहता है, राइट? यही सवाल था जस भाई, मैं सवाल सही समझ रहा हूँ?
जी जी बिल्कुल। तो करता क्या है?
जी जी जी।
हाँ
तो बाइबल की, जी जी, वो क्या करता है?
जी जी।
ओके। अम, अ, थोड़ा सा अगर आप स्पेसिफिकली कि भाई वो करता क्या है से आपका क्या अ, मतलब आप क्या पूछना चाह रहे हैं अगर आप बताएं तो।
नहीं मतलब सिंपल से मतलब वो क्या-क्या करता है या क्या कर सकता है, हम ऐसे बोलते हैं ना। जैसे आपने बोला ना कि उसने हमारे पापों के लिए मतलब यीशु मसीह को भेजा, आपने ऐसे बोला ना।
हम्म हम्म हम्म।
तो अ, और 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 मतलब इसके अलावा वो क्या-क्या करता है? ऐसे कुछ कुछ बातें।
जी बिल्कुल।
हाँ जी।
जी मैं मैं अ, शुरुआत में आपको लेके जाना चाहता हूँ तो बाइबल जो है वो दो भागों में बटा हुआ है। एक है अ, पुराना नियम और एक है नया नियम। पुराने नियम में अगर मैं आपको लेके जाऊँ तो सबसे पहला जो अध्याय है वो है उत्पत्ति या फिर जेनेसिस, या फिर अगर इंग्लिश में, सिंपल इंग्लिश में कहें तो the beginning, the start, right. उसमें आप देखें तो परमेश्वर का वचन ही कहता है, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि करी। That means in the beginning, in the beginning मतलब time, Akash that is the space, Prithvi, Prithvi means the matter, right. So आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि करी और पृथ्वी बेडोल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल और अ, के ऊपर अंधेरा था तथा परमेश्वर की आत्मा जो है वो जल के ऊपर मंडलाता था। सो सबसे पहले आप अगर देखें तो एक एक क्रिएशन का एक सिस्टमैटिक ऑर्डर दिया है कि कैसे सिस्टमैटिक वे में क्रिएशन बना, कि भाई परमेश्वर ने पहले क्या बनाया, पहले टाइम को बनाया, क्योंकि परमेश्वर जो जो खुदा, जो बाइबल का खुदा है वो टाइम, मैटर और स्पेस के बाहर है। सी, अगर परमेश्वर टाइम, मैटर और स्पेस के अंदर है तो वो परमेश्वर नहीं है। He is not God because he is limited to time, matter and space. पर परमेश्वर, क्योंकि यहाँ पे परमेश्वर कैसे बना इसके बारे में नहीं बोला जा रहा, क्योंकि परमेश्वर is eternal and he is self existing, right. तो वचन ऐसे शुरू होता है कि आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की रचना करी। अब प- परमेश्वर ने छह दिन में जो है अलग अलग चीजों को बनाया, इंसान को बनाया, और छ- सातवें दिन परमेश्वर ने जो है वो सब कुछ देखा और बोला कि ये जो है सब कुछ बहुत सुंदर है। मैं वचन को अगर आपको आपके सामने लेके जाऊँ तो बहुत सारे अम, वो वचन जो है बहुत सुंदर है। कैसे ओरिजिन, जो मैंने आपको बोला कि हर एक वर्ल्ड व्यू में चार पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, ओरिजिन, मीनिंग, मोरालिटी और डेस्टिनी। ओरिजिन के बारे में परमेश्वर का वचन बहुत साफ तरीके से कहता है कि इंसान की शुरुआत कैसे हुई। अब अ, परमेश्वर ने जो है अपने अ, जैसे अ, आदम को बनाया और हव्वा को बनाया, और आदम और हव्वा से दो बेटे पैदा हुए जिनका नाम है कैन और एबिल। आपने अ, जब इस्लाम में भी सुना था एबिल और अ, काबिल ऐसे था, पर अ, मुझे नहीं पता कि ऐसे ही है कि नहीं, बट वो नाम भी गलत है।
काबिल और काबिल है।
क्या बोल रहे हो जस भाई?
हाबिल और काबिल मैंने बताया था।
हाँ जी, हाँ जी, वो नाम ही गलत है। इन्होंने जो नाम उठाए हैं वो भी झूठे नाम है, क्योंकि ओरिजिनल जो बाइबल में जो नाम है, जो जिसकी शुरुआत है, जिसको ये तौरा कहते हैं, उसमें एबल और केन लिखा हुआ है। Cain and Abel. So Cain जो है अ, उसने अपने भाई हाबिल को मार दिया था या एबल को मार दिया था, क्योंकि उसका जो ऑफरिंग है वो परमेश्वर को अ, खुश नहीं, अ, खुशी का एक अनुभव नहीं दिया, तो उसको जो है वो पसंद नहीं आया, उसने अपने भाई को मार दिया। अच्छा, बात ये, बात ये आते हैं कि भाई परमेश्वर जो बाइबल का परमेश्वर है वो क्या-क्या कर सकता है। अ, वचन ये कहता है, अगर आप यूहन्ना रचित सुसमाचार में जॉन में आओ, जो कि नए नियम में है, वहाँ पे ये लिखा है, जॉन चैप्टर एक, यूहन्ना एक का एक से, वहाँ पे ये लिखा है, आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था। यही आदि में परमेश्वर के साथ था और सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ और जो कुछ भी उत्पन्न हुआ उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन्न नहीं हुई। सो परमेश्वर, परमेश्वर के साथ परमेश्वर का वचन है और परमेश्वर के वचन के द्वारा ये सारी वस्तुएँ जो हम देखते हैं, जो कि यू नो जल के, जल की जो मछलियाँ हैं, उड़ती हुई पंछियाँ, जो पर्वत, जो पहाड़, जो झरने, जो सब कुछ आप देखते हो, ये सब कुछ परमेश्वर का वचन ये कहता है कि जो कुछ भी उत्पन्न हुआ उसमें से, अ, जो कुछ उत्पन्न हुआ उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना न उत्पन्न हुई। और चौथा वचन ये कहता है उसमें जीवन था। किसमें? इस वचन में जीवन था। उसमें जीवन था और वह जीवन मनुष्य की ज्योति था, और ज्योति अंधकार में चमकती है और अंधकार से, अंधकार ने उससे घृणा किया। अगर इस वचन के बारे में जब हम नीचे को देखें तो वहाँ पे लिखा है चौदहवें वचन में, फोर्टीन्थ वर्स में, और वचन देहधारी हुआ। वचन, this word of God took the form of a man. वचन देहधारी हुआ और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया, और हमने उसकी ऐसी महिमा देखी जैसे पिता के इकलौते की महिमा है। ये वचन जो है वो यीशु मसीह के बारे में ये कह रहे हैं। सो सारे से, बाइबल जो है बहुत सिस्टमैटिक तरीके से सारे संसार की कैसे रचना हुई, उसके बाद इंसान कैसे पाप में गिरा, पाप में गिरने के बाद जो है उनकी जब पीढ़ियाँ से पीढ़ियाँ से पीढ़ियाँ जो है वो आई, उसके बाद कैसे वो पाप में इतना ज्यादा बढ़ गए कि परमेश्वर ने एक दिन उनको, उनको जो है दंड देने का निर्णय किया। और उसके बाद जो, जो फ्लड है, जो फ्लड, जो जिसको आप, अम, हिंदी में कहेंगे कि एक बड़ी बाढ़ जो है उसको भेजी।
और उस बाढ़ को भेजने से पहले वहां पे एक व्यक्ति था जिसको नूह कहते हैं, नूहा। नोहा और उसका परिवार जो है वो पाप नहीं करता था, वो एक अच्छा परिवार था जो परमेश्वर का भय मानते थे। तो अ, परमेश्वर ने उनसे बोला कि तुम एक बड़ी एक नाव को बनाओ, जो कि उसका साइज और उसका मेजरमेंट और उसका जो लकड़ी यूज करना है उसके बारे में सब बताया। और एक प्रॉपर एक पूरा एक आर्क जिसको हम अ, हिंदी में यू नो हिंदी में बड़ा एक नाव कह सकते हैं, अ, आर्क मुझे नहीं पता कि उसको इन, हिंदी में कैसे कहेंगे, बट उस पूरे आर्क को बनाने के बाद उसमें परमेश्वर ने नोहा से कहा कि भाई तू दो दो करके सारे जो जीव जंतु हैं उनको जो है अ, नाव में इकट्ठा कर। और कैसे वो जो नाव जो है वो अ, उन उस परिवार को बचा लेती है। आगे को कहानी मतलब आपको हिस्टोरिकली आपको कई सारी चीजें देखने को मिलेगी, बट ये सब कहानी मनगढ़ंत कहानी नहीं है। अब मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि ये मनगढ़ंत कहानी नहीं है, क्योंकि हमारे साथ ऐसे साइंटिस्ट मौजूद हैं, हमारी टीम में हमारे साथ ऐसे साइंटिस्ट मौजूद हैं। उनमें से एक, एक भाई का नाम है डॉक्टर नथानियल जेंसन। नथानियल जेंसन जो है वो एक बायोलॉजिस्ट हैं और उन्होंने अ, उनकी जो वेबसाइट है जिसको आंसरिंग जेनेसिस जो है, उस आंसरिंग जेनेसिस की वो वेबसाइट चलाते हैं। और वो उन्होंने अभी लेटेस्ट जो एक किताब निकाली है जिसको आप सर्च कर सकते हैं जाके, which is called as traced, T R A C E D. मतलब कि अगर आपके ब्लड में से आपके जो डीएनए को उठाया जाए तो उसमें से जो वाइट क्रोमोसोम जो ब्ल-, जो, जो डीएनए है, अगर आप उसका डेटा निकाल दें तो वो जो, जो डॉक्टर नथानियल जेंसन है वो आपको ये बता सकते हैं कि आप कौन से, अम, नोहा के तीन बेटों में से शेम, हैम और जाफेत में से कौन से बेटे के पूर्वज हैं, वो आपको उसमें कनेक्ट कर सकते हैं। खैर मैं काफी डिटेल में नहीं जाना चाहता, बट बाइबल का जो परमेश्वर है वो सृष्टि करने वाला परमेश्वर ही नहीं, पर वो प्रेम करने वाला परमेश्वर है। वचन में आपको बार-बार देखने को मिलेगा that God is love, that God is love, परमेश्वर प्रेम करता है, परमेश्वर प्रेम करता है। और इसीलिए यूहन्ना रचित सुसमाचार उसे जॉन चैप्टर 3 के 16 में एक हिस्टोरिकल वचन है, मैं आपको उसका वो भी पढ़ लेता हूँ। यूहन्ना रचित सुसमाचार 3 का 16, 3 वर्स 16, it says like this, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई भी उस पर विश्वास करे वह नाश ना हो परंतु अनंत जीवन को पाए। सो एक नाश जो है वो हमारे सामने है, और उस नाश से एक अनंत काल का एक मृत्यु हमारे सामने है। उस नाश से बचाने के लिए परमेश्वर जो है उसने अपने इकलौते पुत्र को इस दुनिया के लिए दे दिया। अब हम कोई भी हो सकते हैं, मैं बुद्ध हो सकता हूँ, मैं, मैं जैन हो सकता हूँ, मैं, मैं हिंदू हो सकता हूँ, मैं सिख हो सकता हूँ, मैं क्रिश्चियन हो सकता हूँ, मैं कुछ भी हो सकता हूँ।
बट मुझे एक उद्धारकर्ता की जरूरत है। I need a saviour from my sins. कोई और मेरे पापों के लिए वो पेमेंट किसी ने पे नहीं किया, राइट? मैं जैसे जस भाई, अगर आप मेरी आवाज सुन रहे हैं, मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ, अगर आप ओके हैं तो।
जी। जी, जी, बिल्कुल।
आप गाड़ी आप गाड़ी चलाते हैं जस भाई?
जी।
जी, अगर आप गाड़ी चलाते हैं तो आप जानते होंगे कि रेड लाइट के कुछ नियम होते हैं जिसको आप जब वायलेट करते हैं तो आपको, जैसे समझ लीजिए कि आपने रेड लाइट के नियमों को वायलेट कर दिया, आपने रेड लाइट जंप किया। अब आपको जो है पुलिस वाला, और दिल्ली में हम जो है स्पेशली दिल्ली की भा- अगर आप, खैर मुझे लगता है आप दिल्ली गए होंगे तो आपको पता है कि वहाँ पे हम लोग पुलिस वालों को ठुल्ला कहते हैं।
जी, जी, रहा हूँ मैं। जी।
जी जी, तो हम पुलिस वालों को ठुल्ला कहते हैं। तो आपको समझ लीजिए कि आपको एक ठुल्ले ने पकड़ लिया। अब उसने बोला कि भैया आपको हजार रुपए का फाइन लगेगा, आपने लॉ को ब्रेक किया है।
जी।
अब लॉ को ब्रेक करने के बाद आपको हजार रुपए का जो है एक पर्चा थमा दिया, बोल दिया कि भाई लॉ आप जज के साथ जाए, पास जाइए और आप जो है हजार रुपए का फाइन भरिए।
हम्म।
अब आप जज भाई आप ये कह रहे हैं कि भाई ठीक है, आपने ले गए, आप जज साहब के सामने खड़े हो गए, आपने बोला कि भाई जज साहब देखिए बात ऐसी है, मैंने मुझे पता है मेरी मेरी गलती हो गई, मैंने रेड लाइट जंप किया है, मेरे पास हजार रुपए नहीं है देने को, आपके लिए मैं बड़े ही अच्छे काम कर सकता हूँ, आप कहो तो दस लोगों को मैं खाना खिला दूँगा, ठीक है, कड़ी धूप में जो है मैं लोगों की सेवा करूँगा, ठीक है, आप जो बोलोगे वो मैं करूँगा, ठीक है, आपके घर में जो है सब्जी पानी जो लेके आना है मैं लेके आऊँगा, आप मुझे जाने दो।
हम्म।
जस भाई आप बताइए कि जज आपको जाने देगा कि नहीं?
हम्म। आज की डेट में तो मुझे तो लगता नहीं जाने देगा।
वो क्या बोलेगा ये बताइए।
वो मतलब जेल में डालेगा अगर मेरे पास फाइन भरने के लिए पैसा नहीं है तो, हफ्ता दस दिन जितने भी होगा।
सिंपल, वो आपसे बोलेगा भाई मुझे क्या मतलब कि तू तू तेरे पास यो तू मेरे लिए ये करेगा वो करेगा ये दान दान करेगा, तू अच्छी बात है तू कर, बट भाई तू पहले हजार रुपए का फाइन तो धर के जा, यही बोलेगा ना।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
ठीक है, अब आपके पास है ही नहीं, आपके पास हजार रुपए देने की नहीं है, आपने आपको ये पता है कि आपने रेड लाइट जंप करा है, ठीक है।
हम्म। जी।
अब समझ लीजिए कि आपके पिताजी जो हैं उनको पता चला कि भाई मेरा लड़का जो है जस को उसने रेड लाइट जंप करा है। उनको किसी ने भाई कॉल करके बोला कि देखिए ऐसे फलाना हो गया है, उसने रेड लाइट जंप किया है, आप जल्दी से जाइए, वो कोर्ट में खड़ा है। आपके पिताजी भाग के आए क्योंकि भाई बेटे से तो सबको प्रेम है, भाग के आए, उन्होंने देखा कि भाई जज के सामने आप खड़े हो।
हम्म।
उन्होंने वही जज साहब से पूछा बात क्या हो गई, बात यहाँ पे बताई गई कि भाई ज-, आपके लड़के ने जो है रेड लाइट जंप करा है। तो आपके पिताजी कह रहे हैं कि भाई ये रहे हजार रुपए, आप मेरे लड़के को जाने दो।
जी। जी।
आप बताइए कि क्या आपके पिताजी के हजार रुपए रखने से जज साहब आपको जाने देंगे कि नहीं?
फिर तो जाने देंगे, फाइन है ना, फाइन अगर मेरी तरफ से कोई और भी भर देता तो जाने देंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल। अब मैं आपको लेके आता हूं कि हम सारे आपकी तरह ही पाप में खड़े हैं। वचन ये कहता है कि the wages of sin is death. That means the payment that you have to pay is eternal condemnation to eternal hell. अब मैं पर मैं परमेश्वर के सामने आके बोल रहा हूं कि भैया आपका ये लॉ मुझे पता है, हो गई मुझसे गलती, मैंने अपने जीवन में बहुत सारे ऐसे कांड करे हैं, काम करे हैं जो कि पाप हैं, गलत हैं, disobeyed the commandment of you know of God. मैं आपके लिए अच्छे काम करूंगा, आप मुझे जाने दो। जब दुनिया के कोर्ट में आपको जाने नहीं दिया जाएगा तो परमेश्वर के कोर्ट में आपको कैसे जाने दिया जाएगा? कभी भी जाने नहीं दिया जाएगा।
हम्म, नहीं।
अब परमेश्वर दो चीज है, जो खुदा जो है, बाइबल का जो खुदा है, he is a eternal जज and he is eternally loving. वो वो अनंत काल का प्रेमी है और अनंत काल का जज है। अब उसको आपको बचाना भी है और उसको अपना जो लॉ है उसको फुलफिल करना है। समझ रहे हैं? वो आपसे प्रेम करता है, इसीलिए आपको बचाना भी है उसने, और उसने जो लॉ रखा है, लॉ क्या है?
हम्म।
The wages of sin is death, पाप का प्रतिफल मृत्यु है, उसको वो भी फुलफिल करना है। अब वो क्या करे? उसको पता था कि भाई हम तो पेमेंट पे नहीं कर पाएंगे, इसीलिए उसने पेमेंट के तौर पर अपने इकलौते पुत्र को दे दिया। He gave his only begotten son. मैंने वचन के द्वारा आपको दिखाया कि उसका बेटा कौन है, who is his son. In the beginning was the word, आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था, वचन परमेश्वर था, वचन देहधारी हुआ और हमारे बीच में रहा, हमने उसको देखा। तो यीशु मसीह को हमने देखा। सो, परमेश्वर ने पेमेंट किए, कैसे पे किया? उसने ही, जो जज ने ही पेमेंट पे किया आपके लिए।
अच्छा ब्रदर, मैं कुछ समझना चाहता हूँ। मैं कह रहा हूँ, आप कह रहे हैं कि जो स्टार्टिंग में जो एडम आए थे वही बाद में जीसस बन के आए थे, आप ये कह रहे हैं?
जी बताइए। नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। आदम जो है वो पाप में मरा। आदम ने और हव्वा ने पाप किया। उनसे बोला गया कि भाई तुम फल नहीं खाना, उन्होंने उस फल को खाया।
अच्छा। हम्म।
सी, फल खाना इज नॉट ए प्रॉब्लम, उस फल में कुछ नहीं था। पाप का मतलब मैंने आपको समझाया, पाप means sin means disobeying the commandment of God, right?
रूल्स को तोड़ना।
So आदम ने पाप किया और आदम मारा गया। बट दो हजार उस आदम के मरने, उसकी पीढ़ियों के आने के बाद, काफी सालों के बाद यीशु मसीह आए। आज से 2000 साल पहले। आपको भी पता है कि हिस्ट्री दो हिस्सों में बटी हुई है, एक है बिफोर क्राइस्ट और दूसरा है एनो डोमिनी या एडी, बीसी एंड एडी।
हम्म। हम्म।
बीसी और एडी के बीच में जो व्यक्ति खड़ा है वो है हिस स्टोरी। हिस स्टोरी किसकी स्टोरी है?
हम्म।
प्रभु यीशु मसीह की स्टोरी। उससे पहले की स्टोरी भी उसकी है, उसके बाद की स्टोरी भी उसकी है। तो यीशु मसीह आदम नहीं है।
पहला आदम जो है वो पाप में मर गया, उसकी वजह से हमारे में पाप की प्रकृति है। इसीलिए हमारे बच्चों को हमें सिखाना नहीं पड़ता कि तू जाके किसी का कत्ल कर दे। वो भैया जब वो जब बड़ा होता है और उसको उसके अंदर इतना रोष है कि शायद वो अगर गलत संगति में पड़ गया तो वो ऐसा कर दे बैठेगा, राइट? हम बच्चों को क्या सिखाते हैं, बेटा अच्छे काम कर, राइट?
हम्म।
सो पहला आदम जो है वो यीशु मसीह नहीं है, पर यीशु मसीह जो है, he is the eternal son of God, जो इंसान के तौर पर मनुष्यों के तौर मनुष्य के अ, शरीर में वो आया और उसने इस पेमेंट को पे किया जो आपके पिताजी ने पे किया ना हजार रुपए का फाइन,
हम्म। जी।
उसी प्रकार यीशु मसीह ने उस पेमेंट को पे किया। ये है सुसमाचार।
अच्छा, मैं थोड़ा सा आपको अपने बारे में बताना चाहता हूँ कि हमारे जो गुरु हैं उन्होंने हमारे को क्या बताया ईश्वर के बारे में। आप आप सुनना चाहते हैं?
जी बिल्कुल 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 बिल्कुल, पर मुझे उत्पत्ति के बारे में कुछ बताएंगे, ओरिजिन के बारे में, फिर हम मीनिंग और मोरालिटी में आते हैं।
उत्पत्ति उत्पत्ति के बारे में मैं आपको उतना अच्छे से नहीं बता सकता हूँ। हाँ, एक और है भाई, मैं उनको कभी बुला लूंगा, वो आपको अच्छे से बता सकते हैं। बट मैं जो ईश्वर और उसके गुणों के बारे में।
बिल्कुल बिल्कुल जस भाई, क्योंकि पता है मैं इसीलिए सवाल कर रहा हूँ कि उत्पत्ति के बारे में, क्योंकि अ, जब तक हम चैप्टर वन नहीं शुरू करते हम चैप्टर फाइव पे नहीं जाते, आपको पता है ना ये चीज।
जी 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 बिल्कुल। नहीं नहीं, मैं पहला चैप्टर तो यही है ना कि ईश्वर क्या है, कौन है, तो मैं इसलिए वही बता रहा हूँ।
हाँ, ईश्वर कौन है और उसने हमारी सृष्टि करी कैसे।
हम्म। जी जी, मैं अ, मतलब हाँ, जो आप बता रहे हैं उस तरीके से तो शायद नहीं है गुरबाणी में। तो बस मैं आपको पहले ईश्वर के बारे में बताना चाहता हूँ, तो उसी से आपको पता चल जाएगा कि मतलब वो सृष्टि कैसे करी है। तो अगर आप ईश्वर के बारे में जो मतलब हमारे जो गुरुओं ने बताया, संतों ने बताया है, अ, मतलब क्या बोलते हैं ना, गुरु नानक देव जी की है बाणी, तो उसमें बताया गया ईश्वर के बारे में। उसमें एक लिख के उसके साथ ऊ लिख दिया। ऊ मतलब एक ओ है, मतलब उसको हम ओ ओ ओ भी बोल सकते हैं कि वो वो एक ही है, उसका मतलब है। और उसके आगे उसके फिर मतलब गुण बताए हैं उसको। आजकल सिख लोग बोलते हैं एक ओमकार बोलते हैं उसको। एक ओमकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी स्वैभंग गुरप्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच। तो इस तरीके से जे इसको मूल मंत्र मानते हैं। तो इसका अर्थ है कि ईश्वर एक है, सच्चा नाम उसी का है। सच सतनाम का अर्थ है कि जो सत्य मतलब जो सदैव ही रहने वाला है, ना मतलब वो बनता है ना बिगड़ता है, जो सदैव ही रहने वाला है। सतनाम कर्ता पुरख, वो करने वाला है। जो भी क्रियाएं हम आसपास में देख रही हैं, मतलब देख रहे हैं ना, धरती घूम रही है, सूरज के ऊपर कंटिन्यू ब्लास्ट हो रहे हैं, धूप गर्मी और लाइट हमारे तक आ रही है, और ऐसे ही सौर मंडल, उसके बाद गैलेक्सियां, जो भी मतलब प्रक्रियाएं प्रक्रियाएं हो रही हैं, इन सभी के पीछे का कारण वो है, कर्ता पुरख है। जीवन पैदा हो रहा है, बढ़ फूल रहा है, खत्म हो रहा है, फिर से नए जीवन में जा रहा है, कुछ मतलब मतलब जो भी प्रक्रिया हो रही है, गतिविधियां हो रही हैं, वो सबका कारण वो है, कर्ता पुरख वो है। अकाल मूर्त, अकाल मूर्त है, उसकी कोई मूर्त नहीं हो सकती, वो समय से रहित है। इसे अकाल मतलब काल से रहित, उसको समय में नहीं बांध के रख सकते या वो समय से नहीं होता है, उसका कोई लिंक ही नहीं है। और अकाल मूर्त है और अजूनी है, अजूनी के वो जून जो उसका जन्म नहीं होता ना, मतलब ना उसका जन्म होता है ना मृत्यु होती है, वो जूनी में नहीं आता है। और अजूनी स्वयंभंग, स्वयंभंग वो अपने आप से ही है, मतलब उसका कोई निर्माण करने वाला या मतलब उसको नष्ट करने वाला कोई भी नहीं है, वो अपने आप से ही है, ना वो पैदा होता है ना बनता है ना बिगड़ता है। और अ, अजूनी स्वयंभंग। और इसके बाद था गुरप्रसाद, गुरु की कृपा से ही जब आपको जब सत्य जो सच्चा गुरु अगर मिलेगा तो वही आपको उसके बारे में बता सकता है। एक सच्चे गुरु की कृपा होने से ही आपको ईश्वर के बारे में पता चल सकता है।
बिल्कुल।
और उसके बाद है, एक सेकंड, थोड़ा सा रह गया, थोड़ा सा रह गया।
बिल्कुल। अच्छा जस भाई, अभी जो हाँ जी, हाँ जी, कंप्लीट कर लीजिए, कोई बात।
आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच। मतलब वो कह रहे हैं कि उसका एक और ये है कि वो आद मतलब जब समय नहीं था उससे पहले भी वो सच था, जब जुगाद जब जब समय चल पड़ा है उसमें भी वो सच है, और जब ये कुछ भी नहीं रहेगा तब भी वो सत्य ही रहेगा। जब ये सारी अ, जो जो कुदरत है मान लो ये डिस्ट्रॉय भी हो जाए, सब कुछ नष्ट भी हो जाए, तब भी वो वैसा के वैसा ही रहेगा। तो इसका मतलब है हमारे गुरुओं ने हमारे को ये बताया है कि उसी का ये पसारा है। जैसे उसके बाद में ऐसी ऐसी पंक्तियां आती हैं कि सब गोविंद है, सब गोविंद है, गोविंद बिन नहीं कोई। या फिर उसको कभी अंतर्यामी बोला, कभी उसको हर बोला है, कभी राम बोला है, कभी उसको परमात्मा बोला है, कभी मतलब उसके सभी ये गुणकारी ही नाम है, ये उसके अलग-अलग गुण है। तो जैसे मैं किसी का ब्रदर हूँ, किसी का बेटा हूँ, किसी का पति हूँ, किसी का भाई हूँ, तो वहां पे मुझे वो बोलते हैं कि मेरा भाई जा रहा है, मेरा बेटा जा रहा है। तो ऐसे वो मैं मतलब वो मेरे अलग-अलग वो हो गए, अ, क्या बोलते हैं, गुणकारी अ, नाम हो गए मेरे अलग-अलग। तो ऐसे ही ईश्वर के अलग-अलग गुणकारी नामों से उन मतलब गुरबाणी में उनको बार-बार बताया गया है। तो और उसमें ये बताया गया है, मेन ये है कि मनुष्य को हमेशा अच्छे गुणों को धारण करना चाहिए, धारण कर लेना। जैसे जैसे जो जातिवाद करते हैं इनके बारे में बताया है, गर्भवास में कुल नहीं जाति, ब्रह्म बिंद ते सब उत्पाती। कि हम सभी उस ब्रह्म बिंदु से ही उत्पन्न हुए हैं।
और जब तुम माता के गर्भ में थे तो तुम्हारा कौन सा कुल था, कौन सी जाति थी, तुम किस नाम से जाने जा रहे थे? जीवन तो तब भी था ना उसमें। जब जीवन था, तुम्हारा कोई गर्भ नहीं, तुम्हारा कोई कुल नहीं, कोई जाति नहीं था, तो अभी क्यों तुम कर रहे हो?
जस भाई इसमें एक सवाल करूँ, एक सवाल कर सकता हूँ आपसे?
जी। जी, जी।
जी, आपने आपने जो शुरुआत का जो पॉइंट रखे कि अ, एक तो कि उसका वो समय से बाहर है, राइट? आपने ये रखा था कि जो जो परमात्मा है वो समय से बाहर है, है ना?
जी। जी।
जी, मैंने उसको आपको जब मैंने परमेश्वर के वचन के द्वारा, बाइबल के द्वारा जब आपको दिखाया तो मैंने यही बोला कि प- आदि में परमेश्वर ने अस- अ, आकाश और पृथ्वी की रचना करी। सो वो जो है पर, बाइबल का परमेश्वर समय से बाहर है। दूसरा कि आपने बोला कि वो अका, वो अ, अकाल है, right?
जी।
He is outside time,
हम्म।
है ना?
अकाल मूर्त बोला था मैंने कि कि उसकी कोई प्रतिमा या मूर्ति नहीं हो सकती।
हाँ, अकाल मूर्त। हाँ, उसकी प्रतिमा नहीं बना सकते, उसकी कोई जो है इमेज नहीं बना सकते।
हम्म। रंग रूप आकार कुछ नहीं है।
परमेश्वर का वचन साफ है। हाँ जी, परमेश्वर के बाइबल में ये लिखा है कि ना सन, ना आकाश के नीचे ना पृथ्वी के ऊपर तू किसी भी चीज की मृ- मूर्ति नहीं बनाना। बाइबल के हिसाब से मूर्ति बनाना जो है या बुद्ध बुत परस्ती, अ, मूर्तियों की आराधना करना जो है वो एक बहुत बड़ा पाप माना जाता है, राइट?
हम्म। हम्म।
तो परमेश्वर, क्योंकि परमेश्वर को किसी ने जो है अ, आँखों से देखा नहीं है, राइट?
हम्म।
तो उसकी आप मूर्ति नहीं बना सकते। हाँ, अब आप ये पूछेंगे कि यार हम जब अ, चर्चों में जाते हैं तो आपको वहाँ पे जो है जीसस के बड़े यू नो स्टैचूज दिखेंगे या मदर मैरी के स्टैचूज दिखेंगे। तो सबसे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि बाइबल के हिसाब से स्टैचूज बनाना या किसी चीज की मूर्ति बना के उसके सामने आराधना करना वो अलाउड नहीं है।
जी।
तो मैं अगर आपको सिर्फ मैं स्क्रिप्चर के थ्रू बता सकता हूँ कि स्क्रिप्चर में वो,
तो ये सभी भी मतलब आप कह रहे हो कि गलत कर रहे हैं।
हाँ, म- बाइबल के हिसाब से वो सही नहीं है, समझ रहे हो?
जी। जी।
मैं मैं आपको सिर्फ स्क्रिप्चर्स में लेके जाऊँगा। इसीलिए मैंने आपसे पहला सवाल भी ये करा कि आप मुझे स्क्रिप्चर के थ्रू, जैसे मैं यू नो सिख ग्रंथ है उसके थ्रू आप मुझे शुरुआत पहले बता दें कि इंसान को बनाया कैसे गया। मैं क्योंकि सबसे मेन चीज चार पॉइंट है, हमें ये सोचने वाले सबसे मेन चार बिंदु है, वो ये है ओरिजिन, कि मेरी शुरुआत कहाँ से है, ये इंसान की शुरुआत कहाँ से है। दूसरा मीनिंग, मेरे जीवन का उद्देश्य क्या है, what is the purpose of my life, मैं यहाँ पे क्यों हूँ? भाई मैं नौकरी करूँ, मैं दुकान चलाऊं, मैं ये करूँ वो करूँ, उसके बाद मैं कल को मर जाऊँ, क्या ये मेरे जीवन का उद्देश्य है? What is the purpose of my life? ठीक है। तीसरा मोरालिटी, सही और गलत मैं कहाँ से उठाता हूँ।
अब कई कई लोग कहेंगे, जैसे हमारे मुसलमान भाई कहते हैं कि सही और गलत हम कुरान से उठाते हैं, ठीक है? या फिर कोई हिंदू कहेगा कि भाई सही और गलत मुझे वेदों से मिलता है। जब उनसे वेदों से सवाल किया जाता है कि भाई वेदों में ये लिखा है, तो वो बोलेंगे हम उस वेद को नहीं मानते। फिर उनसे बोलो कि भाई तुम तुम मनुस्मृति को मानते हो, वो बोले हम मनुस्मृति को नहीं मानते। फिर बोले कि भाई तुम शिव पुराण को मानते हो, बोले शिव पुराण को नहीं मानते। सो जो भी उनको मुश्किल लगता है उसको सबको वो फेंक देते हैं।
हम्म।
तो अगेन सही और गलत के विषय में आपको जानकारी कहाँ से मिलती है, ठीक है?
हम्म।
और सबसे इंपॉर्टेंट है लास्ट वन, वो है कि भाई मैं मैं कहाँ अपनी मृत्यु के बाद मेरा अंत कहाँ है, what is my destiny, origin, meaning, morality and destiny. इन चारों सवालों का अगर आपका वर्ल्ड व्यू सही जवाब अगर दे सकता है तो मैं उस वर्ल्ड व्यू को समझने के लिए तैयार हूँ। इसीलिए मैंने आपसे पूछा कि हम चैप्टर टेन, हाँ जी, हम चैप्टर टेन में तब जाते हैं जब चैप्टर वन क्लियर हो,
जी, जी, गुरबाणी में आपको पक्का मिलेगा ये। जी।
राइट? सो अगेन जैसे आपने जो जो आपने चीजें बताई ना, हाँ, जो जो आपने चीजें बताई कि परमात्मा के बारे में, वो बाइबल भी उसको इंक्लूड करता है, बाइबल उसको एक्सक्लूड नहीं कर रहा।
नहीं, आपने जैसे बोला जो अच्छा बुरा या क्या होता है। जी। जी। बट देखिए हमारे जो है ना गुरु हुए हैं ना, जैसे गुरु नानक देव जी, उन्होंने करीबन अपने जीवन में चालीस साल तक यात्राएं करी हैं। और उन्होंने अलग-अलग समाज में गए, अलग-अलग जो संत थे या कैसे भी आप महापुरुष कह लो, जो, जो वो नहीं तो उनसे मिले हैं, नहीं तो उनकी लिखी हुई बातों को उन्होंने पढ़ा है, समझा है हमारे गुरुओं ने। आजकल बहुत सारे सिख बोलते हैं ना कि और हमारे सिख में, सिख उसमें धर्म में, धर्म तो नहीं एक पंथ कह सकता हूँ, सिख पंथ में आ, किसी भी तरीके की करामात या जादू कह लो या चमत्कार कह लो, इसको कोई स्थान नहीं दिया गया है। बहुत सारे सिख आज मानते हैं कि गुरु गोबिंद सिंह ने भी आ, पहले सर मांगे, फिर सर कलम किए, फिर उनको जोड़ा, फिर जीवित किया, फिर उसके बाद उनको अमृत पान करवाया और सिख पंथ की स्थापना करी। अगर ऐसा होता तो गुरु गोबिंद सिंह के बच्चे मतलब खुद ही बताते हैं, सिख भाई लोग खुद ही बताते हैं कि उनके बच्चे उनके सामने ही कत्ल कर दिए गए थे। दो बड़े लड़के, एक सत्रह साल के और उन्नीस साल के थे, अजीत सिंह और जोरावर सिंह। और उनके बच्चों को जब कत्ल किया तो उन्होंने, सिखों ने बोला कि चलो इनका अंतिम संस्कार कर देते हैं। तो उन्होंने नहीं किया क्योंकि उन्होंने उन्होंने बोला, गुरु गोबिंद सिंह ने बोला कि मेरे साथ जो बाकी जो सिख जो शहीद हुए हैं मेरे बच्चों के साथ, अगर मैं करूंगा तो सभी का करूंगा, नहीं तो इनका भी नहीं करूंगा। क्योंकि वो कह रहे थे कि मेरे लिए सभी एक समान है, गुरु गोबिंद सिंह कह रहे थे। तो मुगलों मुगलों का आपको पता ही है मुगल काल में क्या क्या हुआ है। तो ऐसे ही आ, बाकी मतलब उन्होंने ये बोला कि जो आ, हाँ, जो हमारे जो गुरुओं ने सबसे पहले ये बोला कि जिसने भी एक ईश्वर की बात करी है उसको हम सर्वप्रथम उसको हम उसका हम वो करेंगे, क्या बोलते सम्मान करेंगे, जिसने एक ईश्वर की बात करी है।
जी जी।
तो जो अलग-अलग तरीके के जो बना के बैठा है अपने हाँ।
जस भाई तो तो फिर तो तो फिर आपको अ, अ, बाइबल में आपको केवल एक परमेश्वर जो है, बाइबल का परमेश्वर जो है वो आपको केवल एक ही दिखाई देगा। ही इज बाइबल के परमेश्वर को जैसे हम समझते हैं वो है कि he is one in essence and three in persons.
जी।
परमेश्वर का जो
तो आप ये मानते हैं कि ईश्वर जो है वो मतलब वो क्या बोलते हैं अ, सर्वव्यापक है, मतलब एक मिट्टी के कण के अंदर, उसके बाहर चारों तरफ ईश्वर है। आप ये मानते हैं?
अ, जस भाई बाइबल के हिसाब से God is omnipresent, he is omnipotent and he is omnipresent. Omnipresent का मतलब है he is he he is filled in the earth.
सर्वव्यापक।
हाँ, मतलब कि वो सिर्फ दुनिया में नहीं, पूरे ब्रह्मांड में वो अ, वो भरा हुआ है। So everything is been created by him.
हाँ।
जैसे मैंने पहले भी वचन को देखा कि हर एक जो चीज जो कि बनी हुई है वो सब कुछ उसके लिए और उसके द्वारा बनी है। तो obviously he is in the earth.
hmm.
But I am very interested to to talk to you. आपसे बात करके काफी अच्छा लगा, इवन दो हमारा टॉपिक ही नहीं था और हमारे कई सारे भाई जो हैं जुड़े हैं।
जी, जी।
शंकरन भाई भी कुछ पूछना चाह रहे हैं आई थिंक। मैं शंकरन भाई की तरफ चले जाऊँ?
जी, जी, बिल्कुल, सही।
जी जी। सो या आपसे आपसे बात करके मैं आपको फॉलो भी कर रहा हूँ, आपसे बात करके अच्छा लगा मुझे। सो होपफुली हम आगे भी बात करें। शंकरन भाई आप कुछ कहना चाह रहे थे?
जी, थैंक यू।
शंकरन भाई चले गए क्या? शंकरन भाई आप कुछ कहना चाह रहे थे? शंकरन भाई आप कुछ कह रहे हैं?
ये ब्रदर सुनाई दे रहे सुन, सुनाई दे रहे?
हाँ जी, हाँ जी, सुनाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है।
या प्रभु का नाम का महिमा ब्रदर अ, फिर से अ, सभी को मिलने का मौका मिला। मैं ये भाई से थोड़ा सा बात कर सकता हूँ?
जी, आप बात कर सकते हैं अगर भाई को कोई दिक्कत नहीं है तो। हमारा टॉपिक एक्चुअली लव जिहाद का था, बट थोड़ा सा हम डिस्कशन से हट गए।
मेरे साथ?
बट आई थिंक कि हमने काफी सारी बातें करी हैं।
अ,
आप भी बात कर सकते हैं अगर उनको कोई एतराज नहीं हो तो।
जी, जी, बिल्कुल।
जास ब्रदर आप अ, पंजाबी है?
जी, बिल्कुल, सिख।
अ, ओके सिंह है ना? अच्छा मेरा भी दो तीन अ, दोस्त लोग हैं, दो तीन नहीं बहुत लोग दो, मैं नेवी में था, अ, इंडियन नेवी से ऐसे कमांडो रिटायर्ड हुआ।
जी।
अच्छा अ, तो मेरा बहुत दोस्त लोग आप लोगों का अभी अ, उनका साथ में रहता था, मैं अभी भी रहता हूँ।
ओके।
अच्छा मैं आप, आपका बारे में अच्छी तरह से जानता हूँ, आपका अ, गुरु गोविंद का बारे में भी अच्छी तरह से अ, सुना हूँ।
जी।
अ, लेकिन मैं एक दो सवाल पूछना चाहता हूँ ब्रदर। अ, जब आप लोगों का बात को सुन के मैं बीच में अ, बीच में अभी आया, तो मैं ये बात करना चाहता हूँ कि यदि आप इस दुनिया में हम जी रहे, एक बार तो हमको मृत्यु पक्का सहना है, एक दिन हमको इस इस दुनिया से चला जाएगा, लेकिन जाएगा कहाँ?
जी, जी, पूछिए।
इसका कोई आपका आपका अ, क्या बोलते हैं आपका क्या आपका पुस्तक या आपका गुरु नानक अ, अ, गुरु कुछ बताया हुआ है? ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। एक बार ऐसे जवाब देगा तो अ, अ, थोड़ा थोड़ा हम बात करेंगे, थोड़ा थोड़ा समय के लिए।
जी, हमारे में बोला गया है कि कोई भी अ, कहीं भी मतलब ऐसे नहीं है कि कोई ऐसे पर्टिकुलर प्लेस बनाया हुआ है, ऐसा कुछ भी नहीं है। स्वर्ग, नर्क जहाँ मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है, सब कुछ यहीं पे है। सब कुछ इसी दुनिया में ही है। और जो जो मतलब जैसे जो अ, मतलब उसमें भी कुछ ऐसी बातें आ रही हैं कि जैसे कई जन्म भय कीट पतंगा, कई जन्म गजमीन कुरंगा, कई जन्म पंखी वृक्ष होयो, कई जन्म ऐसे मतलब बहुत सारे ऐसे अ, जन्मों की बात आ रही है कि जो अ, जो जो हमारे अंदर जो चेतन है, जिसको हम आत्मा कह सकते हैं, कि वो बार-बार, बार-बार जीवन रूप में ही आ रही है। किसी जन्म में वो कीड़े पतंगे बनती है, किसी जन्म में अ, बड़े जानवर बन जाती है, किसी जन्म में वृक्ष बन जाती है, किसी जन्म में। तो लास्ट में जो पंक्ति आ रही है कि चिरंकाल ए दे संज अ, मिल, अ, मिल जगदीश मिलन की बरिया, चिरंकाल ए दे संजरिया। जगदीश का अर्थ है कि ईश्वर जो जगत की रचना करता है, कि अभी जो तेरे को जो मानस शरीर मिला है, तो मानस शरीर के जरिए ही उस ईश्वर को जान सकता है, समझ सकता है। और मोक्ष मोक्ष का अर्थ है न्यूट्रल, न्यूट्रल जिसके अंदर इच्छाएं ना हो। तो इच्छाएं मतलब जो जो सुख की कामना करते हैं ना हम, तो तभी इस जीवन रूप में आते हैं। अगर हमारे अंदर सुख की कामना खत्म हो जाए तो हम इस उस ईश्वर में लीन हो जाएंगे, जो जिसको हम परमानंद बोलते हैं कि हमेशा ही आनंद में रहने वाले। जो हम ये यहाँ पे इस जीवन में जो भी हम भोग रहे हैं वो है पदार्थों का सुख, गो अ, अ, या फिर अपने दोस्तों रिश्तेदारों का सुख, जैसे मेरी पत्नी, मेरा बच्चा, मेरी गाड़ी, मेरा घर, मेरा ये है ना। तो हम ये चीज ह- हम सभी इन चीजों का सुख भोगते हैं। अगर जिसको ये नहीं मिलता है तो वो बंदा दुखी भी हो जाता है एक बार में। पर उन्होंने बोला कि असली सुख जो है उसकी तरफ जाओ, जो ईश्वर के जो गुण है उन उन गुणों को अपने अंदर धारण कर लो और फिर इस जीवन को अपने को व्यतीत करो और सबका सबके साथ भलाई करते जाओ और लास्ट में फिर आपको मोक्ष मिल ही जाएगा।
अच्छा ब्रदर, अभी अ, अभी थोड़ा सा आप सुनिए। आपका व्यू आपने बता दिया, अ, लेकिन मैं कुछ बात आपको समझाना चाहता हूँ बाइबल का अ, तौर से। अ, बाइबल ये कहते हैं कि हम पूरा मनुष्य जाति एक ही एक ही पिता से है, उसका नाम है आदम। ठीक है, आदम का द्वारा हम इस दुनिया में आया। वो पंजाबी होने दो, जो केरला का लोग होने दो, आ, इस दुनिया का गोरे लोग होने दो, काले लोग होने दो, कोई भी व्यक्ति हो, कि सभी एक ही मनुष्य से इस दुनिया में आया। क्यों परमेश्वर ने एक ही मनुष्य से इस दुनिया में हर लोगों को बनाया? ये है इसका कारण। आ, परमेश्वर एक है, तो परमेश्वर एक है तो परमेश्वर आ, एक ही मनुष्य से ही इस दुनिया में सभी को लेके आया ताकि सभी को पता चले परमेश्वर सभी को एक जैसे प्रेम करते हैं। मेरा बात समझ में आ रहा होगा, ठीक है? आपको समझ में नहीं आया तो आप बीच में बोल सकते हैं कि परमेश्वर एक है, इसलिए हम्म, इसलिए एक ही व्यक्ति से इस दुनिया में पूरा मनुष्य को आ, परमेश्वर ने सृष्टि किया।
कंटिन्यू करो।
आ, लेकिन समय बीत गया, बीत गया, बीत गया, अपना हिसाब से उन लोग आ, परमेश्वर को ढूंढने गया। लेकिन क्यों ढूंढा ढूंढा गया? इसलिए कि परमेश्वर का जो खूबी था और परमेश्वर का जो आ, जो जो आज्ञा था, उस आज्ञा को परमेश्वर मनुष्य ने तोड़ दिया। उसका वजह से परमेश्वर से दूर होता गया, अपना अपना धर्म को बनाया, अपना अपना ईश्वरों को अपना मन का विचार का अनुसार बनाते गया, बनाते गया, बनाते गया। लेकिन आ, क्या हुआ? परमेश्वर आ, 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 इस सभी मनुष्य को एक जैसे प्रेम करते हैं, एक जैसे प्रेम करते हैं। और परमेश्वर बोलते हैं एक बार मृत्यु होना जरूरी है, पाप का मजदूरी मृत्यु है। एक बार मृत्यु हमको सहना जरूर पड़ेगा, क्योंकि पाप का वजह से हमें मृत्यु सहना पड़ेगा। आपने जो अभी बोला था कि अलग अलग योनि से इस दुनिया में आएगा, लेकिन बाइबल के हिसाब से ऐसे नहीं। एक बार इस दुनिया में आएगा, उसके बाद मृत्यु सहेगा, नहीं तो आप स्वर्ग में जाएगा, नहीं तो नरक में जाएगा। लेकिन परमेश्वर ने जगत से ऐसे प्रेम किया। यूहन्ना का पत्री में ऐसे पढ़ते हैं कि तीसरा अध्याय उसका सोलहवां पद में ऐसे पढ़ते हैं, अ, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसे प्रेम किया कि उसने अपने इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उसे विश्वास करे वो नष्ट ना हो परंतु अनंत जीवन पाए।